नमस्कार दोस्तों, आज फिर आपका स्वागत है क्राउन इमिग्रेशन के यूट्यूब चैनल पर। तो आज की जो वीडियो है वो है Study In Denmark के बारे में हमारी जो डिस्कशन रहेगी। जो मेजर इनटेक है अगस्त सितंबर का, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो डेनमार्क में अगर आप जाना चाहते हैं, स्टिल ऑप्शंस अवेलेबल हैं, आप हमें संपर्क करें। यहाँ पर आप अपनी स्पाउस और डिपेंडेंट बच्चों के साथ जा सकते हैं। डेनमार्क में जो हमारे स्टूडेंट मैक्सिमम जा रहे हैं सेवेंटी से एट्टी परसेंट वो यूके बेस्ड प्रोग्राम में जा रहे हैं। यूके बेस्ड और डेनिश बेस्ड प्रोग्रामों में क्या डिफ्रेंशिएशन है, इसकी वीडियो ऑलरेडी मेरे चैनल के ऊपर है। इवन आपने डेनमार्क में पढ़ने के लिए जाना है तो डेनमार्क से रिलेटेड हमारी डेडिकेटेड प्लेलिस्ट है, उसके अंदर आपको नंबर ऑफ वीडियोस मिल सकती हैं, सक्सेस स्टोरी मिल सकती हैं, उसको वॉच करने के बाद आपने डिसीजन लेना है। तो डेनमार्क का जो स्टडी सिस्टम है, स्वीडन का है या नॉर्वे का है या स्विट्जरलैंड का है या जर्मनी का है, तेरह साल स्टडी सिस्टम है। ट्वेल्थ के बाद एक साल और आपके पास है तो आपको डायरेक्टली वहाँ की जो डेनिश बेस्ड डिग्रीज में एडमिशन मिल सकता है। तो डेनिश बेस्ड में एडमिशन मिलने के बेनिफिट ये है कि आपको वहाँ का जो पोस्ट स्टडी परमिट है अप टू थ्री इयर्स का मिलेगा। और अगर यूके बेस्ड प्रोग्राम में जाते हैं तो पोस्ट स्टडी परमिट सिर्फ सिक्स मंथ का है। इसके अलावा जो बेनिफिट है तो वो बेनिफिट ये है कि आपको डेनिश बेस्ड में जो ट्यूशन फीसेस हैं पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ की वो इकोनॉमिकल मिलेंगी, चार पाँच हज़ार यूरो पर सेमेस्टर लगा कर जा सकते हैं। तो यूके बेस्ड में आपको एक साल की फीस डायरेक्टली पे करके जाना पड़ता है। तो जब आप हमारे पास आते हैं, आपकी प्रोफाइल को एनालाइज करने के बाद we are suggesting कि आपको आ, कौन से प्रोग्राम में डालना चाहिए। अगर आप ये प्रिकॉशंस लेते हैं तो आपको डेनिश बेस्ड प्रोग्राम मिल सकता है। तो पार्ट टाइम वर्किंग अलो है, स्टूडेंट्स को भी है, डिपेंडेंट को भी है, बच्चों की एजुकेशन फ्री है और अर्निंग भी अच्छी है डेनमार्क के अंदर। <clears throat> तो मेन वही चीज़ है आपकी प्रोफाइल और आपका आइल्स। आइल्स मैंडेटरी है। यहाँ पर कॉमर्स वाले स्टूडेंट या पी सी एम वाले स्टूडेंट्स को ज़्यादा प्रायोरिटी दी जाती है इंस्टेड ऑफ ह्यूमैनिटी वाले स्टूडेंट। ह्यूमैनिटी वाला स्टूडेंट भी जा सकता है अगर उसकी तेरह साल की स्टडी है ट्वेल्थ के बाद। जिसके पास बैचलर मास्टर डिग्री ह्यूमैनिटी में की है उसको भी वहाँ पर मास्टर में एडमिशन मिलने के चांसेस हैं। तो मैथ वाले स्टूडेंट्स को, पी सी एम वाले स्टूडेंट्स को, कॉमर्स वाले स्टूडेंट्स को आफ्टर ट्वेल्थ या तेरह साल की स्टडी के बाद नंबर ऑफ इंजीनियरिंग के प्रोग्राम्स हैं। बिजनेस के तो यूके बेस्ड है ही है, जहां पर हमारे बच्चे नौ नौ हज़ार यूरो से लेकर बारह बारह हज़ार यूरो की फीस देकर जाते हैं। तो एडमिशन के बाद आप किस वे से अपना वीज़ा अप्लाई करना होता है, क्या क्या प्रिकॉशंस लेने होते हैं, सारी की सारी ये हमारी डिस्कशंस इस वीडियो के अंदर रहेगी। यहाँ पर आइल्स मैंडेटरी है। अगर आपने बैचलर के प्रोग्राम में जाना है, आ, उनके जो एक I P programme है उसमें जाना है, तो चाहे आपने मास्टर के प्रोग्राम में जाना है, तो आपके ओवरऑल सिक्स बैंड होने चाहिए, किसी भी मॉड्यूल में फाइव पॉइंट फाइव से कम नहीं होने चाहिए। पी टी वाला फिफ्टी फोर वाला भी यहाँ पर जा सकता है। टोफल भी यहाँ पर एक्सेप्टेबल है, अप्रोक्स अगर सिक्सटी है आपकी, तो ये जो लैंग्वेज प्रोफिशिएंसीज बताई हैं वो एक्सेप्टेबल है। मास्टर वाले स्टूडेंट्स के लिए सिक्स पॉइंट फाइव है। इवन कुछ डेनिश बेस्ड प्रोग्राम है बैचलर के, वहाँ पर भी सिक्स पॉइंट फाइव मांगते हैं। ओवरऑल डिपेंड है कि आप कौन सी यूनिवर्सिटी में अप्लाई करने के लिए जा रहे हैं। स्टिल डेनमार्क के ऑप्शन अवेलेबल हैं, जो बच्चे अप्लाई करवाना चाहते हैं वो हमें इमीडिएटली संपर्क कर सकते हैं। तो और बेनिफिट क्या है, अगर डेनमार्क में आप एक साल की फ़ीस पे करते हैं तो जो स्टूडेंट है उनको अपने लिविंग एक्सपेंसेस दिखाने की ज़रूरत नहीं है। This is a plus point. अगर आप एक सेमेस्टर की फ़ीस पे करके जाते हैं तो आपको एक सेमेस्टर के जो रिमेनिंग फंड्स हैं वो अपने अकाउंट में, पर्सनल स्टूडेंट के अकाउंट में दिखाने पड़ते हैं। अगर आप अपनी स्पाउस और डिपेंडेंट बच्चों के साथ अकम्पनी कर रहे हैं तो हर हर एक एडिशनल मेंबर के टेन थाउजेंड यूरो इंडिया में स्टूडेंट के अकाउंट में दिखाने पड़ते हैं। अगर आपका आ, जो मेन एप्लीकेंट आपकी वाइफ है तो आप साथ में अकम्पनी कर रहे हैं, आपका बच्चा साथ में अकम्पनी कर रहा है, तो सारे के सारे फंड आपको अपनी वाइफ के अकाउंट में दिखाने पड़ेंगे जो आपके लिविंग एक्सपेंसेस हैं जो डिपेंडेंट के हैं। आप डेनमार्क में ऑलरेडी जा चुके हैं, आपने अपना स्पाउस वीज़ा नहीं अप्लाई किया हुआ था, तो अभी आप अप्लाई करवाना चाहते हैं, आपको फंड्स में भी ऐसी कोई डिफिकल्टीज आ रही हैं, क्राउन इमिग्रेशन उसमें भी आपकी हेल्प कर सकता है। मैंने फिर बताया कि हमारे पास बहुत सारे टेक्निकल चीज़ें हैं, फंड्स मैनेजमेंट में भी we are very technical, जो कि वीज़ा पर्पज़ के लिए रिक्वायर्ड रहते हैं। हम आपको गाइड कर सकते हैं कि उन फंड्स को किस वे से आपने एलेबोरेट करना है। तो यूनिवर्सिटीज़ की एप्लीकेशन फीसेस कुछ यूनिवर्सिटीज़ में है, कुछ में नहीं है। जहाँ पर है तो उसके हंड्रेड यूरो तक की आपको एप्लीकेशन फ़ीस भी आ, भेजनी पड़ सकती है। कुछ यूनिवर्सिटीज़ में आपका एडमिशन डायरेक्ट है ऑन the basis of आपका मोटिवेशन लेटर, आपके ग्रेडिंग। कुछ universities are taking your interview, वो टेलीफोनिकली सॉरी ऑन स्काइप या जूम के ऊपर होती हैं, उसमें क्या पूछा जाता है उसके बारे में भी क्राउन इमिग्रेशन आपको गाइड कर सकती है। तो उसके बाद जब हम इसका इसका वीज़ा अप्लाई करते हैं तो इनकी जो फीसेज हैं, पहले तो मैं एम्बेसी फीस बता दूं, वो सतारह सौ डेनिश कोरोना है, जो कि लगभग दो सौ तीस यूरो बनते हैं। सतारह सौ डेनिश कोरोना ईच एप्लीकेंट को अब पे करना पड़ता है जिन्होंने वहाँ पर अपना स्टूडेंट या डिपेंडेंट वीज़ा अप्लाई करना होता है। उसके बाद केस ऑर्डर फीस है। केस ऑर्डर फीस अप्रोक्स बाईस सौ डेनिश कोरोना है, जो एक अप्रोक्स दो सौ नब्बे यूरो के बनते हैं। अगर आप डिपेंडेंट हैं, स्पाउस हैं, जहां आपके आपका बच्चा साथ में अकम्पनी कर रहा है, उसके सताईस सौ डेनिश कोरोना है, जिसको हम तीन सौ साठ यूरो के इक्विवेलेंट कहते हैं। इतनी फीस आपको पे करनी पड़ती है। इन केस वीज़ा रिफ्यूज़ होता है तो केस ऑर्डर फीस रिफंडेबल है, एम्बेसी फीस रिफंडेबल नहीं है। और even embassy during the interview क्या पूछती है स्टूडेंट्स को, बच्चे की तीस से चालीस मिनट की इंटरव्यू होती है, क्योंकि जो इंटरव्यू है that is a recorded interview, जैसे स्वीडन के अंदर होती है। They ask the questions, they type the questions. Type करने के बाद बच्चों से दोबारा भी वो क्वेश्चंस बताए जाते हैं कि आपने ये क्वेश्चन पूछा था, उसका आपने ये आंसर दिया है। ये सारी इंटरव्यू लेने के बाद आपका जो वीज़ा ऑफिसर है इस इंटरव्यू को ट्रांसक्रिप्ट डायरेक्टली डेनमार्क में भेजता है डिसीजनिंग अथॉरिटी के पास, उसके बाद आपका वीज़ा ग्रांट होता है। तो अगर डेनमार्क से रिलेटेड आपकी किसी भी टाइप की क्वेरी है तो क्राउन इमिग्रेशन से संपर्क कर सकते हैं, क्योंकि स्टिल दस से पंद्रह दिन पड़े हुए हैं। अगर आपने मेजर इनटेक में पढ़ने के लिए जाना है तो क्राउन इमिग्रेशन के पास not in Denmark ऐसे ही अनदर कंट्रीज़ के भी ऑप्शंस हैं। अगर आप वहाँ पर पढ़ने के लिए जाना चाहते हैं उनके भी ऑप्शंस आपकी प्रोफाइल को चेक करने के बाद हम प्रोवाइड कर सकते हैं। तो अगर आपने और भी कंट्री में जाना है तो हर एक कंट्री से रिलेटेड हमारी प्लेलिस्टें बनी हुई हैं। तो इवन इस वीडियो में मैं एक और इम्पोर्टेंट मैसेज दे दूं कि हमारा जो मेन व्हाट्सअप था वो बैन हो चुका है। अभी हमारा अनदर न्यू व्हाट्सअप है जो स्क्रीन के ऊपर मेंशन्ड है, वहाँ पर हमें संपर्क करने की कोशिश करें ताकि आपको इमीडिएटली रिप्लाई मिले। और कमिंग डेज़ में हमारे थ्री जगह पर सेमिनार्स हैं, वो कहाँ पर है? चंडीगढ़ में, करनाल में और दिल्ली में। वो अट्ठाईस, पच्चीस और तीन मार्च को। इनकी भी डिटेल्स लेना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल पर जाकर ले सकते हैं। लास्ट ही रिक्वेस्ट मेरी यही है कि अगर आपका फ्रेंड डेनमार्क या किसी भी कंट्री में जाना चाहता है उसको ये वीडियो जरूर शेयर करें। लास्टली अगर आपको जो मेरी वीडियो अच्छी लगी उसको लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। Thank you.